अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि Interquartile range Excel के अंदर हम कैसे निकालते हैं। Interquartile range क्या होती है और Q1, Q2, Q3 and Q4 क्या होते हैं, इसको देखने के लिए आप Data Science की मेरी जो वीडियोस हैं वो नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई हैं, उनको देख लें। For now we will just go through the interquartile range. सबसे पहले Interquartile range को देखने के लिए आप ये देखें, ये हमारे पास एक डेटा सेट है। इसके चार हिस्से अगर करें, इसको यहाँ पे क्लिक करने के बाद अगर हम डेटा पे जाएं और इसको सॉर्ट करें इस तरीके से, अब इसके चार हिस्से बनते हैं नीचे से ऊपर तक, ठीक है, नौ पॉइंट नाइन पॉइंट सिक्स से लेके फोर्टीन पॉइंट सिक्स तक चार हिस्से, मतलब पहला हिस्सा ये, दूसरा हिस्सा ये, तीसरा हिस्सा ये और चौथा हिस्सा ये बनता है। अगर तो Interquartile range होती है कि पहला हिस्सा और तीसरा हिस्सा, इसके दरमियान जितनी रेंज होती है, ठीक है, ये हमें बताती है कि Interquartile range क्या होती है। खैर, इसको हम अब हम बेसिकली अपने जो फार्मूले हैं उनके हिसाब से देखते हैं। सबसे पहले आपने क्या करना है, आपने बेसिकली यहाँ पे क्वार्टाइल्स निकालने, ठीक है, क्वार्टाइल इक्वल टू का फार्मूला लगाएं, यहाँ पे लिखें क्वार्टाइल। क्वार्टाइल लिखने के बाद इसको सिलेक्ट करें, सिलेक्ट करने के बाद ये पूरी रेंज को सिलेक्ट करें, कॉमा, वो पूछ रहा है कि कौन सा क्वार्टाइल चाहिए, ठीक है, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और फोर्थ मैक्सिमम वैल्यू वाला। मैं कहता हूँ फर्स्ट वाला चाहिए, इसको मैं एंटर करता हूँ, ये मेरे पास फर्स्ट वाला आ गया। यहाँ पे अगेन हम लिखेंगे क्वार्टाइल। क्वार्टाइल लिखने के बाद हम दोबारा से रेंज सेलेक्ट करेंगे, डेटा अपना जितना भी है पूरा करने के बाद ये मैंने यहाँ पे एक एरर की क्योंकि मैंने यहाँ पे ब्रैकेट बंद कर दी जल्दी में। आपने कोमा लगाना है, कोमा लगाने के बाद आपने थ्री प्रेस करना है क्योंकि हमें थर्ड क्वार्टाइल चाहिए। तो ये हमारे पास थर्ड एंड फर्स्ट क्वार्टाइल आ गया। Interquartile range होती है Q three minus Q one, ठीक है, ये हमने यहाँ पे कर ली, ठीक है। तो इसको इस तरीके से ये हमारे पास Interquartile range आ गई। Interquartile range क्या होती है अगर आपने देखनी है तो कंट्रोल और आप टिल्डा का निशान दबाएंगे, कंट्रोल एंड टिल्डा का, तो आपको इस तरीके से फार्मूला शो हो जाएगा। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे कंट्रोल और प्लस करके इसके साथ टिल्डा का निशान अगर दबाता हूँ, फॉर एग्जांपल ये देखिएगा, मैं अभी आपको दिखाता हूँ, प्लस टिल्डा क्या होता है, ये वाला निशान। अगर आप ये दोनों चीज़ें प्रेस करेंगे यहाँ पे क्लिक करने के बाद, तो पूरी शीट के अंदर जितने भी आपके फॉर्मूले होंगे वो सारे यहाँ पे शो हो जाएंगे, ठीक है जी। तो इस तरीके से मैंने इसको यहाँ पे आपको दिखा दिया कि Q three minus Q one को Interquartile range बोलते हैं। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, टेक केयर जी, अल्लाह हाफिज़।